अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आज आप लोग के साथ लाहौरी छोले की रेसिपी शेयर कर रहे हैं। इसे हम अपने स्टाइल में बनाएँगे। ये Breakfast recipe है, तो आइए देख लेते हैं। लाहौरी छोले बनाने के लिए हमने 250 ग्राम काबुली चने लिए हैं। इनको हमने अच्छी तरह से धोकर पाँच से छः घंटे के लिए पानी में भिगो दिया था। अब ये अच्छी तरह से फूल गए। जब हमने इसे भिगोया था तो हमने इसमें दो चुटकी बेकिंग सोडा भी डाला है। साथ में हमने लिए 50 ग्राम चने की दाल, ये ऑप्शनल है, लेकिन ये ग्रेवी को गाढ़ा बनाएगी, इसलिए हम इसमें थोड़ी सी चने की दाल भी शामिल करेंगे। इसमें भी हमने एक चुटकी सोडा मिलाया था और इसको भी हमने पाँच से छः घंटे के लिए चने के साथ ही भिगो दिया था। अब हम चने की दाल को छोलों में मिक्स कर देंगे। आप छोले और चने एक साथ भिगो दीजिएगा, हमने आपको दिखाने के लिए अलग अलग भिगोए हैं। अब इसको एक बार अच्छे से और साफ़ पानी से धो लेंगे और फिर कुकर में इसको डालेंगे। साथ में डालेंगे हम साढ़े तीन कप पानी, आधा छोटा चम्मच नमक। नमक अभी हम इसमें थोड़ा डालेंगे। अब कुकर का ढक्कन लगा देंगे और इसको गैस पर रखेंगे और तेज़ आंच पे इसमें एक प्रेशर आने देंगे। उसके बाद आंच को कम करके इसको 10 से 12 मिनट धीमी आंच पर पकाएंगे। जब तक छोले गल रहे हैं तो हम लेंगे कढ़ाई, उसमें डालेंगे three by four cup refined oil. तेल जब गर्म हो जाएगा तो इसमें एक छोटा चम्मच ज़ीरा ऐड करेंगे। साथ में डालेंगे एक बड़ी इलायची, दो इंच के टुकड़ा दालचीनी का, इसको हमने तोड़ कर डाला है। चार पांच लौंग शामिल करेंगे और डालेंगे एक फूल स्टार अनीस का। गरम मसालों को हम धीमी आंच पर कुछ सेकंड के लिए फ्राई करेंगे। जब मसालों के फ्लेवर्स तेल में आ जाएंगे तब हम इसमें ऐड करेंगे एक टेबलस्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट। अदरक और लहसुन का पेस्ट डालने के बाद हम गैस की फ्लेम को हाई कर देंगे और हाई फ्लेम पर इसको हम भूनेंगे। हम इसको तब तक फ्राई करेंगे जब तक इसका कच्चापन दूर ना हो जाए। अब देखिए अदरक लहसुन अच्छी तरह से फ्राई हो गया है तो इसमें हम डालेंगे एक बड़ी प्याज। प्याज को हमने मिक्सी में डालकर इसका पेस्ट बना लिया था। अगर आपको प्रॉब्लम हो तो थोड़ा सा पानी डालकर प्याज का पेस्ट बना लीजिएगा। अब प्याज को भी हम फ्राई करेंगे। आंच को हम तेज़ रखेंगे और तेज़ आंच पर हम प्याज को लगातार चम्मच चलाते हुए फ्राई करेंगे। तब तक फ्राई करेंगे जब तक कि प्याज का कलर चेंज ना हो जाए। अब देखिए प्याज का कलर चेंज हो गया तो इसमें हम एक टेबलस्पून धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च, एक छोटा चम्मच नमक डालेंगे। नमक मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिएगा। एक छोटा चम्मच डालेंगे भुना कुटा ज़ीरा।
तमाम मसालों को भी हम धीमी आंच पर दो से तीन मिनट भून लेंगे। तकरीबन दो से तीन मिनट इसको हमें भून लेना है ताकि इनका कच्चापन दूर हो जाए। अब देखिए अच्छी तरह से भुन गए हैं और तेल भी सरफेस पे दिखाई दे रहा है तो इसमें हम 200 ग्राम दही शामिल कर देंगे। दही को हमने अच्छी तरह से फेंट लिया था और जब हमने इसमें दही डाला है तो गैस की फ्लेम को हमने लो कर दिया था और धीमी आंच पर हमने दही को अच्छी तरह से मसालों के साथ मिक्स किया, लगातार चम्मच चलाते उसको फिर हमने तेज़ आंच पर अच्छी तरह से भून लिया है। दही अच्छी तरह से भुन गया है और छोले भी हमारे देखिए गल गए हैं। तो अब इसमें छोले शामिल कर देंगे। अभी हमने सिर्फ छोले डाले हैं, जो छोले का पानी बचा है, ये छोले उबले हैं, जो पानी बचा है इसको अभी हम एक साइड रखेंगे। पहले हम छोलों को अच्छी तरह से तीन से चार मिनट तेज़ आंच पर पकाएंगे। हम इसे तब तक पकाएंगे जब तक कि तेल सरफेस पे दिखाई ना दे। देखिए छोले हमारे अच्छी तरह से पक रहे हैं और जो दाल डाली थी वो भी मैश हो गई है, क्योंकि चने की दाल बहुत जल्दी से छोलों में घुल जाएगी। अच्छी तरह से ये गल गई थी इस वजह से। अब इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच कुटी हुई हरी मिर्च। हरी मिर्च का पेस्ट भी आप डाल सकते हैं। मिक्स करेंगे और एक बार फिर दो से तीन मिनट छोलों को हम हरी मिर्च के साथ भी लगातार चम्मच चलाते हुए पकाएंगे। तो छोले हमारे अच्छी तरह से पक चुके हैं। इसमें अब हम छोलों का बचा हुआ पानी शामिल करेंगे। ये ढाई कप पानी है। अगर आपके पास छोलों में पानी कम बचे तो आप इसमें एक गिलास पानी शामिल कर दीजिएगा। टोटल पानी आप इसमें ढाई कप रखिएगा, जितना हमने रखा है। मिक्स करेंगे और ढककर इसको हम 10 से 12 मिनट धीमी आंच पर पकाएंगे। बीच बीच में हम चम्मच चलाते जाएंगे ताकि छोले जो हैं वो तले से ना लग जाएं। अब देखिए तेल सरफेस पे आने लगा है। 12 मिनट हो गए हैं तो एक चम्मच अच्छी तरह से फिर से चलाएंगे। सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अब हम इसमें कुछ मसाले और डालेंगे जो इसके फ्लेवर्स को और एनहेंस करेंगे। तो हमने डाला है एक छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर और डेढ़ छोटा चम्मच कुटा हुआ काली मिर्च का पाउडर। काली मिर्च आप ताज़ी कूट कर डालिएगा, दरदरी काली मिर्च डालिएगा, एकदम पाउडर मत डालिएगा। काली मिर्च डालने से इसके फ्लेवर्स और एनहेंस होंगे। अब ढककर इसको हम पाँच से छः मिनट धीमी आंच पर पकाएंगे ताकि तेल जो है वो सरफेस पे आ जाए। देखिए तेल सरफेस पे आ गया है। तो अब इसमें हम ऐड करेंगे चार हरी मिर्च हल्के हाथों से मिक्स करेंगे और लीजिए हमारे सुपर Delicious Lahori चने तैयार हैं। बहुत ही मज़ेदार बने हैं। गर्मा गर्म सर्व कर लेंगे। ये Breakfast recipe है तो आप इसको उबले अंडे के साथ सर्व कर सकते हैं। आप इसको पूरी पराठा, कुलचा किसी के साथ भी सर्व कीजिए, बहुत मज़े के लगेंगे। आप इसको बगैर अंडे के भी इस तरह से सर्व कर सकते हैं। देखिए कितने टेम्पटिंग लग रहे हैं। थोड़ी देर रखने के बाद तेल अपने आप सरफेस पे आ जाएगा। तो रेसिपी पसंद आए लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कीजिएगा, फैमिली और फ्रेंड्स में भी ये रेसिपी ज़रूर शेयर कीजिएगा। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।